दोस्तों, चंद्रयान 3 ने पूरी दुनिया को तब असंभव में डाल दिया जब उसने चंद्रयान 2 के बारे में पूरी जानकारी ISRO को दी। चंद्रयान 3 ने भेजी चंद्रयान 2 की फोटो। दोस्तों, चंद्रयान 3 ने चंद्रयान 2 की फोटो को कैप्चर करके भारत की Space Agency ISRO के पास भेज दिया है। इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि चंद्रयान 2 कैसे जिंदा होगा। चंद्रयान 2 चंद्रयान 3 की ताकत को देखकर पूरी दुनिया हैरान है। उसके बाद अमेरिका की स्पेस कंपनी और स्पेसक्राफ्ट भी चंद्रयान 3 पर नजर गड़ाए बैठे हैं। ISRO ने पूरी दुनिया को बता दिया है कि उसकी जितनी ताकत दुनिया के किसी भी देश की Space Agency में नहीं है। चंद्रयान 3 ने चांद पर पहुंचने से पहले ही ऐसा कारनामा कर दिखाया जिसे देखकर हर एक भारतीय का सीना चौड़ा हो गया है। 14 जुलाई को चंद्रयान 3 लॉन्च होने के बाद ऐसे रिकॉर्ड बना रहा है जिसे देखकर पूरी दुनिया में तहलका मचा हुआ है। 14 जुलाई को श्रीहरिकोटा के सतीश धवन स्पेस सेंटर उड़ान भरने वाला चंद्रयान 3 तकरीबन 17 दिनों के बाद पृथ्वी की कक्षा से चंद्रमा की कक्षा में जा चुका है। जब इसको पृथ्वी से चंद्रमा की तरफ शिफ्ट किया गया तब इसकी स्पीड तकरीबन 1 लाख किलोमीटर प्रति घंटा रखी गई थी। आपको बता दूं कि चंद्रयान 3 कुछ और दिनों के बाद 23 अगस्त को चंद्रमा की सतह पर Soft Landing करेगा। वहीं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि अब की बार इस मिशन में कोई भी आर्बिटर नहीं है, क्योंकि जो आर्बिटर ISRO ने चंद्रयान 3 के साथ भेजा था वह अभी भी सही सलामत काम कर रहा है और वह आगामी 10 वर्षों तक ऐसे ही काम करता रहेगा। चंद्रयान 3 चंद्रमा की कक्षा में जाने के बाद यह पहले वाले ऑर्बिटर से कनेक्ट हो जाएगा। आइए पहले चांद के बारे में जानते हैं। चंद्रमा पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह है। यह पृथ्वी के आकार का लगभग एक चौथाई और द्रव्यमान का एक छठवां है। चंद्रमा पृथ्वी की परिक्रमा लगभग 28 दिन में करता है और अपने अक्ष पर एक बार घूमने में भी उतना ही समय लेता है। यही कारण है कि हम हमेशा चंद्रमा का एक ही चेहरा देखते हैं और दूसरा छिपा रहता है, जिसे डार्क साइड कहा जाता है। चंद्रमा का सतह चट्टान और धूल से बनी है। चांद पर कोई वातावरण नहीं है और वहां पर पानी होने की संभावना है। चांद के धरती की सतह पर कई विशाल गड्ढे हैं जो उल्कापिंडों के टक्कर से बने हैं।
चंद्रमा पर कुछ पहाड़ भी हैं, जिनमें से कुछ की ऊंचाई दस हजार मीटर से ज्यादा है। चंद्रमा पर गुरुत्वाकर्षण पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का एक छठवां भाग होता है। इसका मतलब है कि अगर किसी वस्तु का वजन पृथ्वी पर 120 किलोग्राम है तो चंद्रमा पर आपका वजन केवल 20 किलोग्राम होगा। चंद्रमा पर कोई वातावरण नहीं है। बिना वातावरण के सूर्य और अंतरिक्ष से आने वाली गर्मी और ठंड को चंद्रमा की सतह पर संरक्षित नहीं किया जा सकता है। इसलिए चंद्रमा की सतह पर दिन में बहुत गर्मी और रात में बहुत ठंडी होती है। अब बात करते हैं कि चंद्रयान 3 आखिर चांद पर क्या करेगा। चंद्रयान 3 चांद के दक्षिणी ध्रुव पर Soft Landing करने के पश्चात चंद्रयान का रोवर चांद पर पानी की मौजूदगी का राज खोलने वाला है। इस बार चंद्रयान पर तकरीबन 19 से ज्यादा कैमरे, 240 सेंसर और 4 पेलोड लगे हुए हैं, जो इसको सही रास्ते पर लेकर जाता है और किसी भी तरह के आने वाले खतरे का पूर्वानुमान लगाकर हमारे चंद्रयान 3 को चांद पर पहुंचाने में मदद करेंगे। चलिए कुछ और जानकारी देते हैं। चंद्रयान 3 चंद्रमा की सतह का विश्लेषण करेगा और उसकी संरचना, भूमि और मिनरल का अध्ययन करेगा। यह चंद्रमा की सतह से ऊपर की ओर जाकर अनुसंधान करेगा, जिसमें सूर्य की किरणों का अध्ययन, चंद्रमा की कक्षा के चारों ओर की दिशाओं की जांच और उसके गुरुत्वाकर्षण का मापन करेगा। चंद्रयान 3 चंद्रमा की भूमि के नीचे जाकर खुदाई करेगा और मिनरल और अन्य जैविक सामग्री की खोज करेगा। चंद्रयान 2 की तकनीकी खराबी के कारण Soft Landing नहीं हो पाई थी और न ही उसका रोवर बाहर आ सका था, लेकिन उसके तकरीबन 4 साल बाद भेजे गए चंद्रयान 3 ने उसकी फोटो को ISRO के सर्वर पर भेजा है। तकरीबन 2 लाख किलोमीटर दूर से ली गई फोटो में आप देख सकते हैं कि कैसे चंद्रयान 2 का मलबा अभी भी चांद पर पड़ा हुआ है, जिसे कैमरे में देखा जा सकता है कि चंद्रयान 2 अपनी लोकेशन से तकरीबन 50 मीटर आगे जाकर लैंड किया था, जिसकी वजह से ही उसकी क्रैश lainding हुई थी। क्रैश lainding होने के बाद चंद्रयान 2 उल्टा हो गया था, जिसके कारण उसका गेट नहीं खुल सका। उसकी वजह से ही शायद हमारा रोवर बाहर नहीं आ सका। आपको जानकारी के लिए बता दें कि चंद्रमा पर आज भी चंद्रयान 2 का मलबा तकरीबन 100 मीटर की दूरी में फैला हुआ है, जिसको हमारे चंद्रयान 3 के हाई रिजोल्यूशन कैमरों ने बहुत ही सटीक तरीके से कैप्चर किया है। जैसे जैसे चंद्रयान चंद्रमा के करीब जाएगा, वैसे वैसे यह और भी बढ़िया क्लियरिटी वाली इमेज और वीडियोस हमारे ISRO को भेजता रहेगा। इसमें लगे हुए सैकड़ों सेंसर्स इसकी lainding के समय तो हेल्प करेंगे ही, साथ ही वहां की मिट्टी, चंद्रमा पर पानी, भूकंप, पहाड़, गड्ढे और तापमान की भी जानकारी हमारे ISRO को देगा। इन सभी आंकड़ों को देखकर ही हमारा ISRO इसके बाद गगनयान लॉन्च करेगा।
जिसमें हमारे खुद के एस्ट्रोनॉट गगनयान में बैठकर चंद्रमा पर जाएंगे और पूरी दुनिया में अपना नया रिकॉर्ड बनाएंगे। वहीं अगर हम चंद्रयान 3 और चंद्रयान 2 के कुछ मेजर डिफरेंस तो चंद्रयान 2 मिशन की असफलता के बाद ISRO ने इस बार चंद्रयान में कुछ बदलाव किए हैं। चंद्रयान 3 के लैंडर को डिटेक्शन और वाइड लेंस कैमरा साथ लॉन्च किया गया है, जिसका उपयोग lainding के समय नियंत्रण के लिए किया जाएगा क्योंकि लैंडर चंद्रमा की सतह पर उतरेगा। सफलतापूर्वक lainding करने के पश्चात वहां की हाई रेजुलेशन तस्वीरें और वीडियो बनाने के लिए भी कैमरों का इस्तेमाल किया जाएगा। चंद्रयान 3 में ऐसे दो कैमरे लगाए गए हैं, जबकि चंद्रयान 2 में केवल एक कैमरा था। चंद्रयान 2 के आर्बिटर को उपकरणों की प्रभावशाली सूची के साथ लॉन्च किया गया था, जो अभी भी चंद्रमा की कक्षा में काम कर रहा है। पिछली बार चंद्रयान 2 की लैंडिंग साइट का क्षेत्रफल 500 मीटर इंटू 500 मीटर चुना गया था। ISRO विक्रम लैंडर को मध्य में उतारना चाहता था, जिसकी वजह से कुछ सीमाएं थी। इस बार lainding का क्षेत्रफल 4 किलोमीटर 2.5 किलोमीटर रखा गया है, यानी इतने बड़े इलाके में चंद्रयान 3 का विक्रम लैंडर उतर सकता है। आपको बता दें कि अब की बार इसमें ऑटोमेटिक सेंसर गए हैं, जिससे अब की बार इसकी Soft Landing Soft Landing है। ISRO के अनुमानित समय के अनुसार चंद्रयान 3 की lainding तकरीबन 23 अगस्त को होगी। इस बार भारत दोबारा चांद की सतह पर lainding का प्रयास कर रहा है, वह भी ऐसी जगह जहां पर अब तक किसी भी देश ने lainding की कोशिश तक नहीं की है और न ही हिम्मत है। वैसे दुनिया में 3 देश हैं जिन्होंने अपने moon मिशन भेजे हैं। अगर भारत का यह मिशन सफल होता है तो दक्षिणी ध्रुव के पास लैंडर उतारने वाला पहला देश बन जाएगा और भारत दुनिया की पहली Space Agency बन जाएगी। आपको बता दें कि आज के समय में ISRO दुनिया की सबसे तेजी से आगे बढ़ती हुई स्पेस कंपनी। अगर हम इसी तरह से आगे बढ़ते रहे तो वह समय दूर नहीं जब पूरी दुनिया में अमेरिका की स्पेस कंपनी से पहले हमारे देश की स्पेस स्पेस कंपनी नाम लिया जाएगा। आपको बता दूं कि हमारे चंद्रयान 3 पर अमेरिका, रूस, चाइना, जापान, ब्रिटेन और फ्रांस जैसे बड़े देशों की स्पेस कंपनियां नजर गड़ाए बैठी हैं, क्योंकि हमारा चंद्रयान चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव के आसपास लैंड करेगा, जहां पर आज तक कोई भी देश अपने यान को लैंड नहीं करवा पाया है। चलिए दोस्तों, इस वीडियो को यहीं पर खत्म करते हैं। इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और अपने मित्रों तक इस वीडियो को शेयर करें ताकि उन्हें भी जानकारी मिल सके और अपने भरोसेमंद चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं किसी और नॉलेज केबल के साथ। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।